जो लगातार हमारी मुहिम पर हम इम्पैक्ट देख रहे हैं। हफ्ता वसूली काफ़ी पॉपुलर मुहिम रही थी, काफ़ी बड़े सवाल आपने उठाए थे। पहले तो इन डिजिटल लेंडिंग ऐप्स के कामकाज को लेकर और उसके बाद जो चाइनीज़ कनेक्शन था, दोनों पर आपने एपिसोड्स किए थे। रेगुलेटर्स का एक्शन भी आया और कल एक बड़ा एक्शन RBI की तरफ से आया डिजिटल लेंडिंग ऐप्स को लेकर। रेगुलेशन के लिए RBI ने कल एक बड़ा कदम उठाया। सर, इसके बारे में थोड़ा बताएं।
दीप, मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि ये मैटर हमने तब उठाया जब कोई इसको देखता नहीं था।
यस,
और ये खाली ऐसा नहीं कि ये बिजनेस जर्नलिज्म से रिलेटेड मैटर है, ये मैटर हफ्ता वसूली से शुरू हुआ था, जो कि कायदे से देखा जाए तो जनरल न्यूज चैनल्स के काम का है, करेक्ट।
एग्जैक्टली, हम्म हम्म करेक्ट,
लेकिन अच्छा हुआ हमने उस हिसाब से उठाया था कि जब लॉकडाउन के वक्त मॉरेटोरियम की जरूरत थी और कंपनियों को मॉरेटोरियम बैंक दे रहे हैं, तो एक आम आदमी जो मुसीबत में डिजिटल लोन ऐप से लोन लेता है दो हजार, तीन हजार, पांच हजार का, और मतलब दिन का दो दो परसेंट ब्याज वो मार लेते हैं, दिन का है, महीने का नहीं बोल रहा हूँ, दिन का।
हम्म एग्जैक्टली, हाँ, दिन का मार लो, बिल्कुल,
तो ऐसे लोगों को एक तो इतना आप लूट रहे हो, उसके ऊपर से उनके साथ बदतमीजी, मैसेजेस भेजना, फर्जी लीगल नोटिस, क्या क्या नहीं हुआ। मतलब वो पीरियड हमने देखा, हमने जो शो किए, मतलब दिल दुखता है।
यस सर, जी
सो आई थिंक वहां से हम इस लेवल तक आए। और उसके बाद जो हमारा दूसरा एपिसोड था वो आई ओपनर था कि किस तरह से चाइनीज कनेक्शन है।
जी, यस सर,
और अब आप देखिए आज दो बड़ी खबरें आई हैं।
दो बड़ी खबरें,
एक आ, इस, जो डिजिटल लेंडिंग ऐप है उनके नियम बहुत कड़े कर दिए, और दूसरा सौ करोड़ से ज्यादा ये चाइनीज ऐप्स का पैसा क्रिप्टो से रूट होकर बाहर गया है, ऐसा बताया जा रहा है, ऐसा बताया जा रहा है।
करेक्ट सर, सौ करोड़ से ज़्यादा,
सो समझ में आ रहा था। देखो कुछ भी हो, हिंदुस्तान का आदमी हिंदुस्तान के आदमी को एक लिमिट से ज्यादा परेशान नहीं करेगा।
यस,
बाहर के आदमी को आके उनको क्या पड़ी है हमारे लोगों की।
उनको तो कुछ नहीं है,
और हम ये ये आइडिया भी वहां से है कि यार ऐसे तो हमारे लोग नहीं कि जो इस तरह से, मतलब ये हमारी संस्कृति भी नहीं है कि हम इस तरह से उगाई करें और इस तरह से लोगों के साथ गाली गलौज करें।
एग्जैक्ट,
ये करने वाले कौन है?
बिल्कुल,
जब हम अंदर घुसे कि इनके पीछे कौन इन्वेस्टर है, कौन प्रमोटर है जो ये ऐप्स चला रहा है, तो हमारी आंखें खुली रही। बावन हमने टोटल ऐप्स हमने उस समय स्टडी की थी, बावन में से दीप करीबन करीबन तीस बत्तीस में चाइना वालों को पैसा लगा हुआ है।
जी, यस, ये निकल कर आया, एग्जैक्टली,
समझ में आ गया मैटर एक, एक मिनट में कि तो बाहर के लोग हैं जो लूट रहे हैं हिंदुस्तान के लोगों को। अच्छी बात है जो अब एक्शन हो रहा है, आ, और मैं इस मामले में RBI की सराहना करूंगा।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
बहुत टाइमली और बहुत, और एक के बाद एक कम से कम चार से पांच ऑर्डर RBI की तरफ से आए
जब आपकी गवर्नर साहब से बात हुई थी तब से ही फिर वो
जी, बहुत बहुत बढ़िया एक्शन लिया है और प्रॉम्प्टली लिया है। सो आई थिंक बढ़िया है कि अब जो इस गोरख धंधे में पीछे हैं बाहर आ रहे हैं, एक्शन हो रहा है।
जी नाम सामने आ रहा है,
देखिए फिर मैं एक चीज कहूंगा, जो आदमी लोन ले रहा है, हम मुद्दा उठा रहे हैं, इसका मतलब नहीं कि आपको पैसे वापस नहीं देने, <laughs> देने हैं, टाइम से देने हैं, ये आपकी नीयत होनी चाहिए।
हम्म
हाँ, अगर आपके साथ पैसे वापस लेने के तौर तरीकों में कुछ गलत हो रही है, हम उसके खिलाफ हैं।
राइट,
हम लोन लेके नहीं देने के सपोर्ट में नहीं है, ये सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं है।
बिल्कुल,
आपने लोन दिया है, आपने एक बिजनेस रिस्क लिए, सोच समझ के लिया कि आदमी क्या है क्या नहीं है, उसके बाद अगर वो नहीं दे रहा तो आप उसको गलत मैसेज नहीं भेजोगे, गाली गलौज नहीं करोगे, उसको ह्यूमिलेट नहीं करोगे, ये नहीं कर सकते आप।
हम्म। हम्म।
ये कर रहे तो ऐप्स की गलती है, लेकिन पैसा आपको देना है, ये आपका आपकी जिम्मेदारी है।
एग्जैक्टली। हम्म।
ये चीज बिल्कुल बैलेंस क्लियर होनी चाहिए।
क्लियर, बिल्कुल सर। तो चलिए, बड़ा असर आ, आ, हमारे Operation Hafta Vasooli का आते हुए दिख रहा है RBI की तरफ से रेगुलेशन इस सेक्टर के लिए।